How to switch off iPhone 12 and how to switch off iPhone 11 and iPhone 13 as well. तो गाइस यहाँ पर आप लोगों को सिंपल सा स्टेप बताऊंगा कि अगर आपने अपने लाइफ में फर्स्ट टाइम आईफोन को परचेस किया है और आपको नहीं पता कि किस तरीके से अपने आईफोन को Switch Off करना है, iPhone 12, iPhone 13 या iPhone 11, तो कोई भी स्मार्टफोन आईफोन का उसमें अगर आपको नहीं पता Switch Off कैसे करते हैं, तो यहाँ पर आज का जो टॉपिक है आप लोगों के लिए यूजफुल होगा, बिकॉज मैं आपको सिंपल सा स्टेप बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप अपने आईफोन को ईजिली Switch Off कर सकते हो। तो यहाँ पर तीन तरीका है, तीन तरीके से आप अपने आईफोन को Switch Off कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपने आईफोन को ओपन करना है और यहाँ पर आपको जो वॉल्यूम अप बटन है इसे और वॉल्यूम सॉरी ये जो पावर बटन है राइट साइड में पावर बटन है और उसके बाद ऊपर की तरफ है ये वॉल्यूम अप बटन, ये दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करना है, 1 2 3। तो जैसे आप एक साथ इसे प्रेस करोगे तो डायरेक्टली आपको यहाँ पर Switch Off का एक ऑप्शन आ जाएगा, यू कैन सी। तो डायरेक्टली आपको डायरेक्टली Switch Off का एक ऑप्शन आ जाएगा, स्लाइड टू पावर ऑफ। जैसे आप इसे इस तरीके से कर दोगे आपका जो आईफोन है वो पूरी तरीके से Switch Off हो जाएगा। तो ये फर्स्ट तरीका है। उसके बाद जो सेकंड तरीका है, अभी आपको फिर से पावर बटन दबाना है और अभी आपको दूसरी बार ये जो नीचे का जो बटन है वॉल्यूम डाउन बटन, इसे प्रेस करना है, यानी कि पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन, ये दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करना है। तो जैसा भी इसे प्रेस करोगे उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे Switch Off का ऑप्शन आ जाएगा। तो उसके बाद जैसा भी इसे करोगे तो ये Switch Off हो जाएगा, यहाँ पर आपको टैप कर देना है। तो इसे मैं नहीं कर रहा हूँ। तो ये दूसरा स्टेप था। अब उसके बाद एक फाइनल स्टेप है, यानी कि लास्ट का थर्ड स्टेप, जिसके हेल्प से आप अपने आईफोन को Switch Off कर सकते हो। तो आपको डायरेक्टली जाना है, अपने आईफोन को ऑन करना है। उसके बाद आपको अपने आईफोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पे बैक आना है एंड देन इसके बाद यहाँ पर आपको आईफोन के जनरल सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर अभी मैं जनरल सेटिंग्स में हूँ, यहाँ पर आपको टैप करना है। उसके बाद स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा शटडाउन का, इस पर आपको टैप करना है और उसके बाद डायरेक्टली आपको अपने आईफोन को इस तरीके से Switch Off कर देना है। तो आपका आईफोन पूरा का पूरा Switch Off हो जाएगा। और अगर आपको फिर से ऑन करना है तो बस आपको इस पर इस तरीके से टैप कर देना है और आपका जो आईफोन है वो फिर से यहाँ पर ऑन हो जाएगा। That's is all about. तो नाउ यू सी जो आईफोन है फिर से यहाँ पर ऑन हो चुका है। तो बस इसी तरीके से आपको अपने आईफोन को switch on and switch off करना है। सो iPhone 12 को। Thanks for watching.